अगर परियाई बाची होते हैं, समान अर्थी शब्द होते हैं, तो फिर कहा जाता कि ये दोनों एकुल हैं, हर जगा समझायागा है कि वो एकुल नहीं, एक ही भावना नहीं होती है, सेल्फ रिस्पेक्ट कार्थ होता है, जहां पर विक्ति थुदा स्वावलंबी कार्थ होता है, कि उसे पूरी श्रद्धा इस बात में कि भगवान ने उसमें, उस विक्ति में, भगवान ने हमें बहुत सारे ऐसे गुण दिये हो हैं, जिसके आधार पर हम अपना कारे स्पेक्टि से कहते हैं, आत्म मिश्वास, आत्म सम्मान, जहां पर हम जानते हैं कि भगवान ने हर विक्ति को गुण दिये हो हैं, और हमें भी बहुत सारे गुण दिये हैं, बस हमें अब उनको समझना है और उसमें निखर निखारना है उसे और उन गुनों को चमकाने का प्रयास करने हैं, तो यह हो गया आत्म सम्मान की बाद, सेल्फ रिस्पेक्ट की बाद, या सेल्फ इंडिपेंडन्स जिसे कहते हैं, स्वाबलं भी होना, इगो कार्थ होता है जहां पर हमें लगता है कि हमारे अस्तित्व का सम्मान बाकि लोगों ने करना चाहिए, उसे कह प्रियाईवची शब्द्रे सही आहंकार के लिए परियाईवची शब्द्ध परियाईवची सब्द है आं आ सेवक भावन आपने आपको है है अपने आप में है ये शमध्धाओनी चाहिए कि कि हम सेवा कर सकते हैं, उसे कहते हैं सेवक की भावन, कि हम सेवा करने में समर्थ हैं, तो जहां पर हम, हमारी समझ ये होती है कि हम सेवा करने में समर्थ, हम सेवा करने में आनंद प्राप्त कर सकते हैं, तो उसे योग्य अहंकार कहा गया, अहम करोती, वहां पर सही होगा, क्य क्योंकि हम जो हैं सेवा कर रहे हैं, तो सेवा करो दी, सेवा हम करते हैं, तो उसे योग्य माना गया है, अंग्रेजी में उसके लिए इगो शब्द का प्रयोग नहीं किया जा सकता है, उसको ट्रू इगो करके ऐसे कभी प्रयोग नहीं किया गया है, तो ट्रू इगो शब्द प्रयोक कर ले ऐसे कहीं इगो अक्सर अर्थ जो है नकरात्माद रिष्टिकुण से लिया गया है ठीक है तो जहां पर हम दूसरों से यहां अधिकार प्राप्त करना चाहते हैं कि वहां हमें करता समझें वहां हमें श्रेष्ट समझें वहां पर यह अहंकार की बात आजाती है प्रिवी वो है जो सही यह को है उससे कहा जाता है सेवक भावना या सेवा भाव रखना सेवा भाव का योग्य उसकी परिभाशा यह होगी कि सेवा करने का समर्थ है हमारे पास है कर दो सहई है है लगता है है सर दो सह रहाई है कि सेवा है गलजे वोग्य में अढ टूिज एल अलबंग लगक है फब़तां सेवां किसमें